भारत की रोडों की ये हालत तो आपने देखी होगी, गड्ढों से भरी हुई। बट क्या हो अगर एक दिन आप मॉर्निंग में उठो और अपने घर के आसपास की सारी रोडों के गड्ढे आपको भरे हुए मिले। दैट मीन्स रोड अपने आप खुद को हील कर दे, ठीक कर दे, अच्छा ही हो, एक्सीडेंट्स कम होंगे, पानी कम भरेगा, आपको तकलीफ कम होगी। कुछ ऐसा ही काम हमारी national highways authority of India द्वारा सोचा जा रहा है कि क्या हम ऐसे Self Healing Roads जो बाहर फॉरेन में बनती हैं, क्या वो भारत में भी बना सकते हैं, और वो भी स्टील वुल के इस्तेमाल से। ये स्टील वुल देखिए, ये कुछ वैसा ही दिख रहा है जैसे आपके घर की ये आयरन की मुई दिखती है जिससे आप अपने बर्तन मांजते हो। जी हाँ, स्टील के वुल का जब आप एसफेल्ट की रोड में इस्तेमाल करते हो तो वो सेल्फ हीलिंग टेक्नोलॉजी दिखा सकती है। कैसे, क्या है ये पूरा मुद्दा, क्या यहाँ पर किया जा रहा है, क्यों किया जा रहा है, किस टाइप से किया जा रहा है, किस तरह सोचा जा रहा है, आइए इस सबको डिटेल में पाँच मिनट के अंदर अंदर जानते हैं। सबसे पहले ये अथॉरिटी देखिए, 1995 में ये अथॉरिटी बनी। भारत के सारे national highways को यही अथॉरिटी, ये प्राधिकरण देखता है। लगभग पचास हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा हाईवेज को यही देखते हैं। 1986 में NHAI से रिलेटेड एक्ट आया था, जिसके बाद आपने इस अथॉरिटी का फॉर्मेशन किया। अब देखिए, भारत में इस टाइप के रोड अचानक से सिंक कर जाना, भ्रष्टाचार की वजह से रोड की पुअर क्वालिटी, ये सब बहुत कॉमन है और इसकी वजह से गड्ढे बहुत जल्दी डेवलप हो जाते हैं। हमारे यहाँ इन roads पर ज़्यादातर बारिश लेट समर के टाइम पीरियड पर आती है, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर। तो क्योंकि ज़्यादातर बारिश सिर्फ चार महीनों के पीरियड में आ रही है तो रोड जल्दी ख़राब होता है। तो पानी जमा होना, रोड का ख़राब होना, रिपेयर ना होना, ये सब बहुत जल्दी यहाँ पर देखने को मिलता है। तो रोड की मरम्मत एक मेजर इशू है, साथ साथ एक्सीडेंट्स एक मेजर इशू है। ये देखिए, यहाँ पर रिपोर्ट है रोड एक्सीडेंट्स इन इंडिया 2022। इसके हिसाब से किस तरीके से 18, 19, 2021, 20, 22 एक्सीडेंट्स का नंबर कैसे बढ़ता जा रहा है और साथ साथ रोड एक्सीडेंट की वजह से डेथ्स भी होती हैं। इन एक्सीडेंट्स का एक मेजर कॉज ये गड्ढे ही होते हैं। क्यों? क्योंकि इन गड्ढों की वजह से आपकी गाड़ी का बैलेंस गड़बड़ाता है। अब देखिए, इससे पैसा भी बहुत ज़्यादा लगता है, पैसा खर्चा होता है हमारा। इस साल बजट में ढाई हज़ार करोड़ रुपया सिर्फ और सिर्फ रोड की मरम्मत के लिए ministry of road transport and highways को दिया गया है। रोड ट्रांसपोर्ट मंत्रालय को ढाई हज़ार रुपया सिर्फ रोड के मरम्मत के लिए मिला है। तो इससे आप समझ सकते हो, अगर सेल्फ हीलिंग रोड हो तो पैसा बचा सकते हो और साथ साथ पानी का जमा होना भी बचा सकते हो। अब पानी का जमा ना हो इसके लिए हम concrete की रोड का ना इस्तेमाल कर कर हमेशा बिट्यूमन डामर की रोड का इस्तेमाल करते हैं, एसफेल्ट की रोड का इस्तेमाल करते हैं। एसफेल्ट में एग्रीगेट्स और डामर होते हैं, बिट्यूमन होता है। तो ये डामर देखिए, डार्क ब्लैक कलर का होता है, आपने देखा होगा। इसमें छोटे छोटे पोर्स होते हैं जिसकी वजह से इसमें कीचड़ पानी कम जमा होता है, साइड में पानी ज़्यादा निकल जाता है। तो ठीक है, लेकिन इसका नुकसान यह है कि इसमें गड्ढे वगैरह भी होते हैं और इसमें भी सेम प्रॉब्लम्स हैं। लेकिन क्या हम इस डामर में सेल्फ हीलिंग टेक्नोलॉजी ला सकते हैं? यही आज हम करने की कोशिश कर रहे हैं एनएचआईए के द्वारा। एनएचआईए बोल रहे हैं कि अब हम इसमें ऐसा एक्सपेरिमेंट्स करेंगे। ये देखिए, ये होता है बिट्यूमन। ये बिट्यूमन जब आप कच्चे तेल को और ज़्यादा रिफाइन करते हो तो उसमें से एक गाढ़ा, ये डार्क ब्लैक कलर का सब्सटेंस निकलता है जिसमें कैल्शियम ज़्यादा है, अलग-अलग कंपोनेंट ज़्यादा है, सल्फर ज़्यादा है। तो इसकी वजह से ये ऐसा दिखाई देता है, जिसको आप रोड में काफ़ी इस्तेमाल करते हो, टार को भी इस्तेमाल करते हो बिट्यूमन जैसे ही, लेकिन ये ज़्यादा एक अच्छा कंपोनेंट होता है गुणवत्ता वाइज रोड बनाने के लिए। और ऐसे ही कुछ आपकी एसफेल्ट की रोड दिखाई देती है, डामर की रोड जो अभी हमने देखी। अंदर से ये ऐसी दिखती है जहाँ पर बीच-बीच में ऐसे बाइंडर लगे होते हैं और ये आपका बिटुमिन का मटेरियल है, इस चीज़ से बना हुआ जो अभी हमने देखा। लेकिन जैसे जैसे इस रोड पर पानी पड़ेगा, प्रेशर बनेगा, ट्रक्स आएंगी, तो देखिए यही बाइंडर कम हो जाएगा काफ़ी, जिसकी वजह से इस रोड का स्ट्रक्चर, इसका ढांचा बिगड़ जाएगा और जिसकी वजह से आप देखोगे कि पोर्ट होल्स जमा हो गए, ऐसे गड्ढे जमा हो गए और सारी दिक्कतें आना शुरू हो गई। अब इसके बाद हमें क्या करना है, हमें जब भी ऐसा हो, देखिए ये रोड बना, प्रेशर बना, इसकी हालात बिगड़ी, उसके बाद आपको क्या करना है, इसमें पहले से स्टील वुल, जिससे हमने देखा जो हम घर में जिससे बर्तन मांजते हैं, वो पहले से यहाँ पर मिला हुआ है, तो इसके पूरे बीच में यहाँ पर स्टील वुल कहीं ना कहीं है। अब होगा क्या, स्टील वुल की वजह से कि ये जो पूरा बिटुमन है ये अलग-अलग खंडों में विभाजित हो जाता है और जब ये खराब होगा तो रातों रात आप यहाँ पर एक इंडक्शन मशीन लगाएंगे, इसे गर्म करेंगे बहुत अच्छे तरीके से, जैसे माइक्रोवेव में आप खाना गर्म करते हो बिल्कुल वैसे ही। और जब आप इसको गर्म कर दोगे तो उसके बाद कुछ बिटुमन निकल कर, स्टील वूल की मदद से कुछ ही बिटुमन निकलेगा और वो निकल कर यहाँ पर आकर बिल्कुल यहाँ पर जमा हो जाएगा। स्टील वूल गर्म होके थोड़ा सा स्टील भी इसके साथ मिक्स हो जाएगा, तो एक परफेक्ट बाइंडर की तरह काम करेगा और उसके बाद ये बीच में यहाँ पर आकर फिक्स हो जाएगा, जिससे आपकी रोड दोबारा बिल्कुल वैसे ही जुड़ जाएगी जैसे पहले जुड़ी हुई थी। ध्यान बस इतना रखना है कि जब आप इसको हीट करो, उसके बाद जब इसको हीट करके छोड़ दो तो उसके बाद थोड़ा सा इसको कूल करने का टाइम दीजिए। इसी पर ऐसे रोडें चलाने लग जाओगे तो दिक्कत आ जाएगी। तो इस तरीके से हीट किया, कूल कर दिया, उसको छोड़ दिया, तो अपने आप वो हील हो जाएगी। तो सेल्फ हीलिंग है, खुद से यहाँ पर हील हो रही है, खुद से रोड ठीक हो रही है। बस एक कैच है, थोड़ा सा आपको इंडक्शन मशीन का इस्तेमाल, थोड़ी सी हीटिंग का इस्तेमाल ज़रूर करना पड़ेगा। लेकिन देखिए कितना आसान है इस टाइप से आपको मटेरियल को, किसी भी मटेरियल को इस्तेमाल करना, हीट करना। तो ये टेक्नोलॉजी आने वाले टाइम में आपको भारत में भी देखने को मिल सकती है। आपको क्या लगता है, क्या NHAI को, इस प्राधिकरण को इस टेक्नोलॉजी के लिए खर्चा करना चाहिए इसको भारत में लाने के लिए, या फिर कोई और सॉल्यूशंस रोड एक्सीडेंट्स का, गड्ढों का, मेंटेनेंस का, रखरखाव का, रिपेयर का आप सुझाव दे सकते हैं? बताइए कमेंट सेक्शन में और जुड़े रहिए। धन्यवाद।